क्या Elvish जानबूझ के रुक नहीं रहा? Abhishek के इतनी बार रिक्वेस्ट करने के बावजूद Elvish अभी तक चुप क्यों है? क्या Abhishek Elvish को टारगेट करना चाहता है या Elvish Abhishek को टारगेट करना चाहता है? सच्चाई क्या है? पॉडकास्ट को पूरा सुने और आप खुद अंदाज़ा लगाएं कि कौन झूठ और कौन सच बोल रहा है और कौन किसको नीचे गिराना चाहता है और किसकी पीआर टीम नेगेटिव प्रमोट कर रही है और किसकी पॉजिटिव प्रमोट कर रही है। और जैसे कि मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करती ही हूँ कि पॉडकास्ट पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना और अपने कमेंट्स करना बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि आपके कमेंट्स से मुझे आप सबके पॉइंट ऑफ व्यू जानने का मौका मिलता है, जो मेरे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि मेरी ऑडियंस जो मुझे सुन रही है वो इस पर्टिकुलर सिनेरियो के बारे में क्या सोचती है, क्या विचार रखती है। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आपने मेरे पिछले पॉडकास्ट में देख ही लिया होगा, जहाँ पे मैंने वो क्लिप भी ऐड करी थी, अगर आपने नहीं देखा तो जाके ज़रूर देखना। वहाँ पे Abhishek malhan इन सब चीज़ों को डिनाई करते हुए नज़र आ रहे थे कि मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है और Elvish मुझे टारगेट नहीं कर रहा है, वो किसी और के बारे में बात कर रहा है, लेकिन पब्लिक को शायद एक गलतफहमी हुई है। लेकिन उसके बावजूद Elvish की तरफ से कोई भी ऐसा स्टेटमेंट नहीं आया जिसकी वजह से अभी भी फैंडम्स के बीच में युद्ध छिड़ा हुआ है, जिसकी तरफ से ऑल ओवर नेगेटिविटी, ट्विटर में सब जगह नेगेटिविटी, गाली गलौज, अनदर लेवल की फाइट शुरू हो चुकी है, जो कि देखने और सुनने में किसी को भी पसंद नहीं आ रही है। तो इन सब चीज़ों के बावजूद अगेन Abhishek ने रिक्वेस्ट की है, वो मैं आप सबके साथ शेयर करती हूँ। My heart breaks watching people spreading hate to anyone out there who is present on social media platform. I have always been positive and focused on my growth and wish the same for others. I actually want Elvish Yadav bhai to clear this air about negative PR as his fans are interpreting that's me, and I feel the bond we share inside the house stays the same. So friends, Abhishek malhan के इस पोस्ट के बाद ये तो हमें साफ-साफ जाहिर होता है कि Abhishek ये फाइट नहीं चाहते हैं, लेकिन इसके रिस्पॉन्ड में उन्हें क्या जवाब मिलते हैं Elvish Army की साइड से, वो भी मैं आप सबको दिखाती हूँ। क्या आपको पता है आपका मैनेजर क्या कर रहा है ट्विटर पर? जब से Elvish भाई जीत के आए हैं तब से उनके खिलाफ बोलता जा रहा है, आपने उसको रोका? इसके जवाब में Abhishek malhan ने रिप्लाई करते हुए बोला, yes brother, we have been having constant rifts regarding his tweets and I have been constantly forcing him to delete his Twitter account 'cause I am not the kind of person who advocates hatred speech. So clear ये होता है कि यहाँ पे जो मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट की गई है वो मैनेजर द्वारा Elvish और Abhishek के बीच में की गई है और Elvish डायरेक्टली Abhishek को टारगेट नहीं कर रहे हैं। उनकी जो भी प्रॉब्लम है वो मैनेजर के साथ है, लेकिन कहीं ना कहीं उनके माइंड में शायद ये शक डेवलप हो गया होगा कि ये सब कुछ पीछे से Abhishek malhan करवा रहे हैं। वेल, हम दोनों को ही प्यार करते हैं और दोनों की ही जर्नी हमें बिग बॉस में बहुत ही अच्छी लगी थी, इसीलिए हम चाहते हैं कि आगे भी हम इनकी फ्रेंडशिप और इनका भाईचारा देखें। साथ ही साथ अपना एंड करते हुए अपनी स्पीच का, यानी कि अपने ट्विटर का एंड करते हुए एक एंडिंग पोस्ट में Abhishek ने यही कहा कि हमारे सफ़र अलग हैं, हमारे रास्ते अलग हैं, सबको सब कुछ पाने का हक बनता है, सबको खुश रहने का हक बनता है, इसीलिए आप सबको प्यार से रहना चाहिए। सो वेल, Abhishek ने तो शुरुआत कर दी है, इनिशिएटिव ले लिया है, ताकि थोड़ा सा ये जो लड़ाई झगड़े का माहौल है, ये जो हेट्रेड का माहौल है, ये ज़रा ठंडा हो जाए। देखते हैं कि इस पे अब elvish का क्या रिप्लाई आता है, क्या elvish भी इस इनिशिएटिव में Abhishek का साथ देते हैं, मिसअंडरस्टैंडिंग को क्लियर करते हैं, फैंडम्स के बीच में थोड़ा सा शांति का माहौल बनाते हैं, या ये इस चीज़ को और आगे तक लेके जाएंगे। वेल, देखना बड़ा ही दिलचस्प रहेगा। और जो फैंडम्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंट हैं, क्योंकि जहाँ पे elvish है वहाँ पे Abhishek है। Elvish Abhishek दोनों ही ऑडियंस के राज दुलारे और प्यारे प्यारे हैं। तो आप भी कमेंट सेक्शन में बताना कि आप इन दोनों में से किसे सपोर्ट करते हो और आप लोग चाहते हो कि ये दोनों एक हो जाएं, लड़ाई झगड़े ख़त्म हो जाएं, तो कमेंट सेक्शन में पीस आउट लिखना ना भूलें। Thank you so much for watching EarthMom dehradun.